Hello everyone, my name is Kuldeep Singh Rathore, welcome in GATE Wallah platform. आप में से कई बच्चे ऐसे होंगे जिनको IITs या NITs में जाके मास्टर्स ज्वाइन करने का एम होगा और कई सारे बच्चे जो हैं वो मास्टर्स ज्वाइन करके एक अच्छा पैकेज भी चाह रहे होंगे। तो गाइज आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें पता लगने वाली है। अ, कई सारे जो IITs हैं जिसमें अगर हम पूरी IITs को ऑब्जर्व करें तो उन सारे IITs में से हर एक ब्रांच वाइज क्या टॉप mtech के कोर्सेज आपके लिए हो सकते हैं और उसके अगर आप देखो तो कौन कौन से gate कोर्सेज में आप gate score कार्ड के बेसिस पे अपने एडमिशन ले सकते हो। तो गाइस कंप्लीट एनालिसिस आपको आज इसमें मिलने वाला है। और गाइस मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप first year, second year, third year, fourth year college going students हैं तो अभी से आप अपना एक ड्रीम सेट बना सकते हैं कि मुझे IITs में जाके इस ब्रांच से अपना मास्टर्स करना है। और डेफिनेटली गाइस आपको अगर आप उस पर्टिकुलर फील्ड में मास्टर्स करना चाहते हो तो gate के टाइम पे जब आप प्रिपरेशन करते हो तो उस सब्जेक्ट्स में आप पता भी कर सकते हो कि कौन से सब्जेक्ट्स आपको ज़्यादा पसंद है, उस हिसाब से अपना मास्टर्स का कोर्सेज भी आप ज्वाइन, आप इंटरेस्ट के हिसाब से आप ज्वाइन कर सकते हैं फ्यूचर में जाके। तो गाइज अगर हम बात करें यहाँ पर सारी ब्रांचेस के बारे में हम बात करेंगे वन टू वन। सबसे पहले अगर हम देखें गाइज मैकेनिकल में कई बच्चे जो हैं वो gate पेपर लिखते हैं। तो अगर आप gate पेपर मैकेनिकल से लिख रहे हैं तो उस केस में यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपके पास mtech इन मशीन डिजाइन का एक ऑप्शन होता है। और अगर आप देखोगे ज़्यादातर जो बच्चे जाते हैं मैकेनिकल में वो मैक्सिमम बच्चे मशीन डिजाइन का कोर्स ही ज्वाइन करते हैं। तो मशीन डिजाइन में जैसे अगर आप देखो तो आपका कोर्स करिकुलम वगैरह क्या रहता है, जैसा आपने देखा होगा जब आपने ग्रेजुएशन करी होगी तो डिज़ाइन वाला जो सब्जेक्ट्स होते हैं इसमें आपने देखा होगा डिज़ाइन के बहुत सारे सब्जेक्ट में सोम आता है, मैकेनिक्स आता है, थ्योरी ऑफ मशीन्स भी आता है। उस सेगमेंट्स में अगर आप जाके देखेंगे तो आपको ये सारे सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे, मशीन डिजाइन आपको देखने को मिलेगा। तो यही सब्जेक्ट्स का एडवांस वर्जन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। जब हम ग्रेजुएशन में होते हैं, बीटेक में होते हैं, तो हम बहुत सारे अजम्पशंस को लेकर बहुत सारे मेथड्स पे बेसिस पे कैलकुलेशन करते हैं। जब हम mtech करने जाते हैं तो वो सब चीज़ें एडवांस हो जाती है और वो सारे जो अजम्पशंस वगैरह हम मानते हैं वो सब अजम्पशंस हट जाते हैं और उसके हिसाब से फिर कैलकुलेशन होने लगती है। तो आपको इस हिसाब से सब्जेक्ट चूज करने होते हैं। MTech इन इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग भी आपको एक कोर्स देखने को मिल रहा है जो काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग है, क्योंकि आप सबको पता है प्रीवियसली कई सारे जो बच्चे होते थे वो nit बॉम्बे में जाकर अपना वहाँ पर पीजीडीआईएम और ये सारे कोर्सेज करते थे, बट अब वो कोर्सेज जो है वो डेफिनेटली nit बॉम्बे जो है वो आईआईएम मुंबई में कन्वर्ट हो गया है और उस वजह से वो कोर्सेज वहाँ पे स्टॉप हो गए हैं। तो गाइज यहाँ पर जो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग है IITs के अंदर उसकी डिमांड काफ़ी बढ़ रही है। और गाइज मैं ये जितने भी आपको कोर्सेज बता रहा हूँ ये सारे IITs के हिसाब से और NITs के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। इस हिसाब से आप लोग टारगेट कर सकते हैं कि आपको किस फील्ड में जाना है। और मैं आप सब बच्चों से ये कमेंट सेक्शन में जानना भी चाहूँगा, आप किसी भी ब्रांच से बिलोंग करते हो, आपके कौन से ऐसे दो एरिया है जिसमें आप जाके mtech करना चाहते हो अगर आप फ्यूचर में gate लिखने वाले हो, या अगर आप इस साल भी gate लिखे हो तो भी आप बता सकते हैं कि मैं इस mtech के कोर्सेज मेरे को सबसे ज़्यादा पसंद है। तो एक हम कंप्लीट आपका जो आइडिया है वो कमेंट सेक्शन में आप डाल सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर अगर हम देखेंगे MTech इन थर्मल इंजीनियरिंग भी है। अगर आपको थर्मल के रिलेटेड सब्जेक्ट जैसे अगर आप देखें fluid mechanics, thermodynamics, power plant, RAC, इन सब में इंटरेस्ट है तो आप थर्मल के सब्जेक्ट में जा सकते हैं। ऐसे mtech इन प्रोडक्शन इंजीनियरिंग भी है, अप्लाइड मैकेनिक्स भी है, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन है। तो गाइज ये जो अगर आप देखोगे कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन और मेकाट्रॉनिक्स, ये फ्यूचर ओरिएंटेड कोर्स है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे अब रैपिड जो है काफ़ी ज़्यादा एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कोडिंग, इन सब का यूज होने लगा है वेरियस इंडस्ट्रीज़ में। तो उस इंडस्ट्रीज़ के हिसाब से अगर आप देखोगे तो ये जो कोर्सेज है ये काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर में डिमांडिंग होने वाले हैं। तो ये भी आपके पास मैकेनिकल में कोर्सेज अवेलेबल है। सिमिलरली अगर आप देखो गाइज, अगर आप इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट्स हैं तो पावर एंड एनर्जी सिस्टम जो है वो आपके पास अच्छा कोर्स है। कम्युनिकेशन एंड सिग्नल प्रोसेसिंग ये भी कोर कोर्सेज की कैटेगरी में आता है। अगर आप देखोगे बेस्ट कोर्सेज में इलेक्ट्रॉनिक्स में कई बच्चे जो है micro electronics and VLSI circuit जो सबसे ज़्यादा मैंने ऑब्जर्व किया है मैक्सिमम बच्चे इन कोर्सेज को चूज़ करते हैं। तो गाइस ये तीन चार कोर्सेज जो है ये ज़्यादातर बच्चे चूज़ करते हैं और यहाँ पर वीएलएसआई का भी काफ़ी ज़्यादा क्रेज है बच्चों के बीच में, तो वो वीएलएसआई भी ज्वाइन करते हैं। इसके अलावा इंस्ट्रूमेंटेशन एंड इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स है, MTech in signal processing and machine learning है, तो इसका भी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हो रहा है। अगर आप देखोगे तो फ्यूचर ओरिएंटेड कोर्स की कैटेगरी में आप रख सकते हो, मशीन लर्निंग वगैरह का काफ़ी ज़्यादा स्कोप हो रहा है, तो गाइज ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। MTech in instrumentation and integrated electronics, embedded control and software, इन सब के अंदर भी आप mtech कर सकते हैं। तो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चों के लिए कुछ ये पॉपुलर कोर्सेज है, ऐसा नहीं कि केवल इतने ही कोर्सेज है, और भी बहुत सारे कोर्सेज आप लोगों के लिए अवेलेबल है, आप उनमें से भी कोई कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। बट ये कोर्सेज जो है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर कोर्सेज की कैटेगरी में आता है अगर आप iit और nit को देखेंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो गाइज इसके अलावा top MTech courses after BTech अगर आप देखोगे इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको micro electronics, photonics and RF engineering भी दिखेगा, machine drive and power electronics भी दिखेगा। mtech आप सिस्टम कंट्रोल एंड ऑटोमेशन में भी कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नोलॉजी में कर सकते हैं, सॉलिड स्टेट मटेरियल में कर सकते हैं, कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में कर सकते हैं and radio frequency and design and technology में कर सकते हैं। तो गाइज ये भी कुछ आपके पास कोर्सेज अवेलेबल है डिफरेंट IITs और NITs में। ऐसा नहीं है कि सारे कोर्सेज हर IITs में आपको मिलेंगे, मेजरली जो कोर कोर्सेज होते हैं, टॉप थ्री फोर जो कोर्सेज होते हैं वो सारे IITs में मिल जाते हैं। और कुछ IITs की स्पेशलिटीज़ होती है कि वो कुछ अलग अलग कोर्स, जैसे मान लो MTech system and control and automation आपको किसी एक iit में मिल जाएगा, हो सकता है दूसरे iit में वो ना मिले। कुछ कोर्सेज ऐसे होते हैं, कुछ कोर्सेज कोर कोर्सेज होते हैं जो आप कहीं पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप देखो गाइस जो mtech के कोर्सेज हैं सिविल में, तो सिविल में आप ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग, स्ट्रक्चर आपके पास यहाँ पर है, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग है, तो ये टॉप कोर्सेज में आते हैं, कोर कोर्सेज की कैटेगरी में आते हैं। जियो टेक्निकल भी आप कर सकते हैं, हाइड्रोलिक इंजीनियरिंग भी कर सकते हैं। तो ये टॉप फोर फाइव कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल है, इनमें से किसी भी कोर्सेज में जाके आप mtech कर सकते हो, काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपके लिए यहाँ पर बन सकता है। तो आप ये भी ज्वाइन कर सकते हो सिविल के अंदर अगर आप सिविल डिसिप्लिन से बिलोंग करते हो। गाइस एज पर योर इंटरेस्ट आपको चूज करना है कि आपको इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट है, स्ट्रक्चरल में सोम टाइप के सब्जेक्ट्स वगैरह में ज़्यादा इंटरेस्ट है, उस हिसाब से देखेंगे। ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे तो उस हिसाब से ही आपका जो है कोर्सेज आप चूज कर सकते हो। कुछ ऐसे कोर्सेज भी हैं जो guys rather than core courses के भी अवेलेबल है, जैसे soil dynamics, structural dynamics.
Earth system science and engineering जिनकी कट ऑफ भी काफ़ी लो जाती है, MTech in earth system science and engineering, seismic vulnerability और ये भी कोर्सेज अवेलेबल है। वाटर रिसोर्स इंजीनियरिंग भी कोर्सेज अवेलेबल है, तो ये कोर्सेज भी आप सिविल में ज्वाइन कर सकते हो। अब अगर हम बात करें guys computer science and DA के जो बच्चे हैं गाइज, यहाँ पर जो मैकेनिकल के कोर्सेज मैंने आपको बताया है उसमें एक्सी के बच्चों की भी एलिजिबिलिटी हो जाती है। और अगर आप इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के कोर्सेज देखेंगे तो उसमें इंस्ट्रूमेंटेशन के बच्चे भी वहाँ पर एलिजिबिलिटी उनकी हो जाती है कई सारे कोर्सेज में, तो इसलिए मैंने यहाँ पर मेंशन किया। बाकी अगर आप चाहते हो कि आपको और किसी और ब्रांच से आप बिलोंग करते हो जो यहाँ पर नहीं शो की हुई है, तो आप Kuldeep sir underscore P W Telegram channel join कर लीजिएगा। वहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग स्टूडेंट कम्युनिटी है, आप मुझे टेक करके पूछ लीजिएगा कि सर मेरी ये ब्रांच है ग्रेजुएशन में और इस पेपर से मैंने gate लिखा है तो मेरे लिए कौन सा बेस्ट कोर्सेज हो सकता है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। बाकी आप लोग Kuldeep sir underscore P W Telegram channel जरूर ज्वाइन करके रखिए, वहाँ पर डेफिनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। ठीक है, इसके बाद अगर हम देखेंगे इस कंप्यूटर साइंस में साइबर सिक्योरिटी जो है ये कोर्स है, मैक्सिमम बच्चे MTech इन कंप्यूटर टेक्नोलॉजी और MTech इन कंप्यूटर साइंस जो है इसी में ज्वाइन करते हैं। Data science and artificial intelligence का भी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हो रहा है। Applied mathematics and scientific computing में भी आप ज्वाइन कर सकते हो। तो ये कुछ कोर्सेज हैं। अगर आप mtech के कोर्सेज कंप्यूटर साइंस के लिए देखेंगे तो हर IIT में आपको दो तीन कोर्सेज दिखेंगे, बाकी सारे इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज होते हैं। तो ज़्यादातर MTech इन कंप्यूटर साइंस या MTech इन कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में ही सारे बच्चे जो है mtech करते हैं। और लिमिटेड कोर्सेज होने की वजह से कंप्यूटर साइंस की अगर आप देखोगे पीएसयू में भी थोड़ी रिक्वायरमेंट कम आती है, तो हाई कट ऑफ जाती है अगर आप किसी भी पर्टिकुलरली कोर्सेज को देखोगे किसी भी IITs में। इसके अलावा अगर आप डीए के बच्चे हो तो डीए के लिए भी ऐसे ही आपके पास कोर्सेज में कई सारे जैसे data science and artificial intelligence में कई IITs में डीए के बच्चे भी यहाँ पे एलिजिबल है और ऐसे कुछ कुछ कोर्सेज में वो भी एलिजिबल है। बाकी इनके अलावा भी कोर्सेज हैं गाइस जो टॉप पॉपुलर कोर्सेज चलते हैं मैं उनको मेंशन कर रहा हूँ। इसके अलावा mtech अगर आप केमिकल इंजीनियरिंग में है तो MTech chemical engineering, environmental engineering, material engineering, pulp and paper technology, polymer science and engineering, ये कुछ ऑप्शंस आपके लिए अवेलेबल हैं। इनमें आप mtech कर सकते हैं। डेफिनेटली आपका अगर आप देखोगे तो कोर कोर्सेज की कैटेगरी में इनमें से कोर्सेज आते हैं। सिमिलरली कई बच्चों का ऐसा होता है कि सर मैं कोर कोर्सेज में नहीं, मैं इंटर डिसिप्लिनरी ब्रांचेज में जाना चाहता हूँ। और गाइज आप सबको पता है न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है उसमें यही मल्टी डिसिप्लिनरी जो कोर्सेज होते हैं उनकी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हो रही है और फ्यूचर ओरिएंटेड कोर्स यहाँ पर होते हैं। तो गाइज इंटर डिसिप्लिनरी कोर्सेज की काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ जो हो रही है उसमें आप भी उसका पार्ट बन सकते हो। यहाँ पर अगर हम देखें गाइस टॉप MTech कोर्सेज जो है आफ्टर बीटेक इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांचेज में, तो MTech in engineering analysis and design, electric mobility, machine intelligence and data science, robotics and artificial intelligence, industrial mathematics and scientific computing, energy and environmental technology and management. तो ये कुछ इंटरडिसिप्लिनरी के कोर्सेज आपको देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा भी आप MTech in aerospace engineering, metallurgical and material engineering, safety engineering and analytics, इसके अलावा क्वालिटी एंड रिलायबिलिटी, इसके अलावा operation research and data analytics and industrial engineering and management. Guys ये कोर्सेज भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गया है। अगर आप देखोगे जैसे ही निटी बॉम्बे का कन्वर्जन हुआ है उसके बाद इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट के कोर्सेज की काफ़ी ज़्यादा वैल्यू बढ़ गई है। अगर आप देखो iit कानपुर में आपको देखने को मिलता है ऐसा कोर्स, iit बॉम्बे में, iit दिल्ली में, तो ये कोर्सेज आपको वहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग गाइस ये इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज और कोर कोर्सेज में क्या डिफरेंस है? इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज में अगर आपने gate पेपर तीन से चार, जैसे कुछ बच्चे ने इलेक्ट्रिकल में लिखा, कुछ ने इलेक्ट्रॉनिक्स में लिखा, किसी ने सी एस में लिखा है, डी ए में लिखा है, मैकेनिकल में लिखा है, सिविल में लिखा है, तो कई सारी ब्रांचेस के बच्चे जो है वो मिक्स इस कोर्स में आते हैं और मिक्स अगर आप देखोगे आपका करिकुलम भी होता है। तो इस हिसाब से इन कोर्सेज के भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है और न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई आ रही है उसमें जो अप्रोच है उस हिसाब से ये कोर्सेज भी आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथफुल आपको दिखेंगे। तो अगर आप इनमें मास्टर्स करते हो तो ये भी काफ़ी अच्छे ऑप्शंस आपके लिए अवेलेबल है। गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो का मकसद यही था कि आपको IITs में जितने भी कोर्सेज हैं mtech के उनसे आपको अवेयर करवाना। जैसे आप ग्रेजुएशन में एडमिशन लेते हो तो आपको पता होता है कि मुझे बीटेक कंप्यूटर साइंस में करनी है, बीटेक मुझे इलेक्ट्रिकल में कर, किसी फील्ड में करनी है। आपको पहले से ही इलेवन ट्वेल्थ में ही थोड़ा आइडिया लगने लगता है अगर आप इंजीनियरिंग स्ट्रीम से हो। ऐसे ही अगर आप ग्रेजुएशन में हो, कॉलेज गोइंग हो या पास आउट हो, तो उस केस में अगर आप gate की प्रिपेयर कर रहे हो तो एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए mtech के कौन कौन से कोर्सेज आपके पास पता है। उसी चीज़ के लिए हमें हमने आपको इसमें अवेयर करने की कोशिश करी है। बाकी और भी अलग अलग परस्पेक्टिव से क्या प्लेसमेंट रहता है, क्या कट ऑफ रहती है, बहुत सारे वीडियो आप लोगों के लिए प्लान है, डेफिनेटली वो भी आते रहेंगे। बाकी आप लोग Kuldeep sir underscore P W Telegram channel Telegram पे सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा। एक स्ट्रॉन्ग स्टूडेंट कम्युनिटी उसका आप पार्ट बनेंगे, डेफिनेटली आपके करियर से रिलेटेड बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको वहाँ पर दिखेगी। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और अपडेट के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, see you.